मध्यो प्रदेश में होने वाले उप्चुनाओं से पहले सियासी सरगर्मी कॉंग्रेस से बागी होकर बीजेपी सांसत बने जोत्रादित सिंधिया ने बढ़ा दी है सिंधिया ने ट्विटर पर एक पोस्ट किया है जिसको लेकर अपने अपने कयास लगाए जा रहे है हाला कि माना जा रहा है कि सिंधिया पर लग रहे आरोपो के जवाब में उन्होंने ये ट्विट किया है इससे पहले सिंधिया ने एक पोस्ट में सिर्फ टी लिखा था कुछ दिर बाद पोस्ट हटा ली गई इसके बाद फिर एक ट्विट किया जिसके बाद से मध्यप्रदेश उप्चुनाओं से पहले सियासी सरगर्मी तेज हो गई है बता दें कि राज्य सभासांसत जोतरादित सिंधिया पिछले तीन दिनों से ग्वालियर और चंबल में ताबर तोड भूमी पूजन और शिला न्यास कर रहे हैं सिंधिया ने एक ट्विट किया जिसमें सिंधिया ने सिर्फ टी लिखा था ट्विट होते ही वाइरल होने लगा यूजर्स ने सवाल किये कि क्या इसका मतलब टाइगर ही है या कुछ और हाला की थोड़ी देर बाद इस ट्विट को डिलेट कर दिया गया इसके बाद सिंधिया ने एक और ट्विट किया जिसमें सिंधिया ने लिखा है कि हम जमीनी कारे करता हैं और अपनी धर्ती मा से जुड़कर कारे करने वालों में से हैं हमें अपनी माटी अपनी जनता के उज्वल भविश्य की चिंता है और यदी उसके लिए हमें कुर्सी भी त्याग करनी पड़े तो हम पीछे नहीं हरते माना जा रहा है कि सिंधिया ने ट्विट कर कॉंग्रेस के उन सवालों का जवाब दिया है जिसमें अक्सर कॉंग्रेसी उन पर आरोप लगाते हैं कि पद और पैसे की लालच में सिंधिया वा उनके समर्थक विधायकों ने पार्टी छोड़ी थी बता दे कि पूर्व मुख्यमंत्री वा प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी के अध्यक्ष कमिलाथ इसको लेकर कई बार सिंधिया की नैतिक्ता पर सवाल उठा चुके हैं बता दे कि मध्यप्रदेश में जल्द ही 27 सीटों पर उप्छना होने हैं बता दे कि मध्यप्रदेश में जल्द ही 27 सीटों पर उप्छना होने हैं ऐसे मिस्ता भी पार्टियां चुनाव की तैयारियों में लगे हुई है बता दे कि मध्यप्रदेश में कमनलाथ की सरकार यानिकी कॉंग्रेस की सरकार गिर गई ऐसे में मध्यप्रदेश में सटा पर उप्छनाओं होने हैं जानकारी सुत्र रह Perm Sutr pig ज़रूर अबकबागे तमाम जानकारी by बढ़े नाइन साथ के बागे लए बने और एक्ट रेक शी पैरिया में जल्या झाल